वैसे देखा जाये तो जंगल का राजा तो सेर को माना जाता है लेकिन जंगल के इस जीव का सेर कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं और यदि यह जीव अपने आप पर आ जाये तो बलकि उल्टा सेर को मार गिराते हैं हिपो जंगल में हाथी और गैंडे के बाद तीसरा सबसे भारी जानवर है जिसका वजन लगभग 4 तन तक होता है और यह 12 फिट लंबा एवं 5 फिट चौड़े होते हैं हिपो घास खाना पसंद करते हैं लेकिन ए रात के समय ही घास खाने के लिए निकलते हैं क्योंकि दिन के समय तेज धूप इनको बरदास नहीं हो पाती है इसलिए यह दिन में किसी बड़े तालाब या नदी में सोते हैं एक रात में एक नौजवान हिपो पचास से साट किलो ग्राम तक घास खा जाता है इनका सबसे बड़ा हतियार इनका दांत है जो की साट सेंटीमिटर तक लंबे हो सकते हैं जिससे यह जंगल के सेर जैसे ताकतवर जानवर को मार ढलते हैं वैसे आम तवर पर सेर भी इन हिपो से जल्द नहीं भिड़ते हैं लेकिन जब यह हिपो के बच्चे को अकेले में पाते हैं तो उसे मार ढलते हैं इन हिपो की तवचा दो इंश तक मोटी होती है जो की सुरी की तेज धूप से इनको सुरच्छा प्रदान करती है ये एक जुंड में रहना पसंद करते हैं और एक जुंड में लगभग 40-50 हिपो रहते हैं ये अपने इलाके में किसी का आना बरदास नहीं करते हैं हिपो पानी के अंदर 5 मिनट तक अपनी सांसों को रोग पाते हैं लेकिन इनकी आखे थोड़ा कमजोर होती है इसलिए ये पानी के अंदर कुछ जादा नहीं देख पाते हैं लेकिन भगवान ने इनको सुनने की चमता काफी तेज दी है जिससे ये अपने अगल बगल होने व